नमस्कार प्राइम टीविम आपका स्वागते मैं हूँ आपके साशिक हम हरोत्रा आर्थिक संकट से जूज रहे श्री लंका में हालात दिन बदिन खराब होते जा रहे हैं हाला तो सित्रस्त प्रदर्शन कारियों ने शनिवार को राश्ट्रपती भवन पर कबसा कर लिया खबर है कि राश्ट्रपती राजपक्षे अपने आवास को छोड़ कर भाग गए है देखी ए रिपोर्ट गंभीर आर्थिक संकट से जूज रहे श्री लंका में हालाद बिगरते जा रहे हैं इस बीच महंगाई से परेशान लोग जोड़दार प्रदर्शन कर रहे हैं प्रदर्शन कारियों ने राश्ट्रपती भवन को घेर लिया है प्रदर्शिन कारियों ने देश के राश्रपती गोडबाया राजपक्षे के आवास पर कबजा कर लिया है राजपक्षे आवास छोड़ कर भाग गये हैं गोड़ तलब है कि कुछ समय पहले भारी बवाल के बीच श्री लंका के पूर प्रधान मंत्री महिंदा राजपक्षे ने इस्तीफा दिया था तो उन्हें आग जनी और हिंसक प्रदर्शिन कारियों से बचने के लिए परिवार सहित घर छोड़ कर भागना परा था और अब राश्ट्रपती गोड़बाया ने राजपक्षे प्रदर्शिन कारियों के पहुचने से पहले ही आवास छोड़ दिया है बताया जा रहा है कि कोलॉंबो में विरोध प्रदर्शिन के दौरान प्रदर्शिन कारियों और सुरक्षा बलों के बीच जरब भी हुई है पुलिस कर्मियों समेत कई लोग जखमी हुए हैं इस दौरान पुलिस ने वाटर कैनन का भी इस्तमाल किया इस बीच गाले क्रिकेट स्टेडियम में भी हंगामा होने की खबर है जहां आस्ट्रेलिया श्रीलंका का मैट चल रहा है प्रदर्शिन कारी यहां भी पहुँच गए हैं तो उधर श्रीलंका के प्रधान मंत्री रानिल विक्रम सिंगे ने हालात पर चर्चा करने और कुछ समाधान निकानले के लिए पार्टी के नेताओ की इमरजेंसी बैठक बुलाई है प्रधान मंत्री विक्रम सिंगे ने स्पीकर से संसद सत्र बुलाने की मांग की है सर्वविदीत है कि आर्थिक संकट से जूज रहे श्री लंका की हालत लगतार बत्तर होती जा रही है देश के आम लोग महंगाई से त्रस्थ हैं काफी दिनों से लोग ओल और बिजली संकट से जूज रहे हैं यही वज़े है कि प्रदर्शन कारी राष्ट्रपती गोडबाया राजपक्षे के खिलाफ प्रदर्शन कर रहे हैं और उनसे स्तीफे की मांग की जा रही है ब्यूरो रिपोर्ट प्राइम टीवी श्री लंका की हालत तो वहाँ पे हो रहे प्रदर्शन और बच्चों को दिन तक सुलाने से ही पता चल रही है ताकि बच्चों को एक समय का भोजन ना दिया जा सके इसलिए लोग अपने बच्चों को दिन तक सुला रहे हैं विलहाल इस खास रिपोर्ट में इतना ही आप देखते रही है प्राइम टीवी सच साहस सरोकार